Hello dear student, welcome back to my channel shravan lecturer. Dear student, आज हम आप लोगों को बताएंगे हिंदी पद्य साहित्य। जो आपके बोर्ड एग्जाम में पहले दस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, वो आपके हिंदी पद्य साहित्य तथा हिंदी गद्य साहित्य दोनों को मिलाकर आपके दस नंबर पूछे जाते हैं। इसका अर्थ है पाँच नंबर आपके हिंदी गद्य साहित्य तथा पाँच नंबर हिंदी पद्य साहित्य से पूछे जाते हैं। तो आज हम आप लोगों को हिंदी पद्य साहित्य के तीन क्वेश्चन बताने वाले हैं, जिससे आप लोगों को दो नंबर मिल सकता है। बोर्ड एग्जाम में दो नंबर का क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है, ठीक है। आइए हम देखते हैं वो क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, रीतिकाल के प्रमुख कवियों एवं उनकी रचनाओं का नाम लिखिए। रीतिकाल, देखिए कई काल होते थे, छायावादी काल, रीतिकाल, प्रयोगवादी काल, ठीक है। इन्हीं के जो कवि हैं, इन काल के जो कवि हैं उनका नाम बताइए तथा उनके द्वारा जो रची गई रचना का नाम बताइए, जो उसने रचना दी थी, जो कवि थे रीतिकाल के, उनका नाम बताइए तथा उनकी रचना का नाम बताइए। तो पहला है मतिराम। मतिराम रीतिकाल के कवि हैं मतिराम, जिसका रचना है रसराज। क्या है? रसराज। और दूसरा है मतिराम सतसई। ये तो याद ही हो जाएगा मतिराम सतसई, क्योंकि भाई उनके नाम से ही है मतिराम सतसई। और उनकी पहली है रसराज। तो आई होप कि आप लोगों को मतिराम का रचना तथा रीतिकाल के एक कवि का नाम याद हो गया होगा। अब हम दूसरा देखते हैं बिहारी। बिहारी जी जो हैं, जो दोहा लिखा है, जो है बिहारी सतसई, इनकी रचना है बिहारी सतसई। इनमें जो बिहारी सतसई हैं, इसमें लगभग कितने सात सौ दोहे लिखे गए हैं, ठीक है। इन्होंने लगभग सात सौ दोहे लिखे हैं। तो ये हो गए मतिराम सत, मतिराम जिसकी रचना है रसराज मतिराम सतसई, और दूसरे हैं बिहारी जिसकी रचना है बिहारी सतसई। तो ये पहला क्वेश्चन है, रीति काल के प्रमुख कवियों एवं उनकी रचनाओं का नाम बताइए। देखिए जो पिछले वर्ष में, जो इसके बाद जो आपका पेपर आने वाला है, इसके पहले जो बोर्ड एग्जाम हुआ था क्लास टेंथ में, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों और अच्छी तरह से देखिए, वीडियो को पूरा देखिए, मिस ना कीजिए। लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाला हूँ। दूसरा है, प्रयोगवादी धारा के किन्हीं दो कवियों एवं उनकी रचनाओं का नाम लिखिए। जो प्रयोगवादी धारा है उन्हीं के दो कवियों का नाम लिखिए, उन काल के दो कवि का नाम लिखिए तथा उनकी रचना का नाम लिखिए, ठीक है। दो कवियों का नाम लिखिए तथा उनकी रचना का नाम लिखिए। तो पहला है सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय। ये देखिए थोड़ा नाम बड़ा है लेकिन कहने में बहुत सरल है, सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय, जिसकी रचना है आंगन के पार द्वार, जो आंगन के पार द्वार है, ठीक है। इनकी रचना क्या है? आंगन के पार द्वार। किसके? सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय, ठीक है। तो और दूसरे जो कवि हैं धर्म धर्मवीर भारती। क्या है? क्या कौन है? धर्मवीर भारती, जिसकी रचना है कनुप्रिया, कनुप्रिया, ठीक है। तो दोनों आप लोग दोनों कवि का नाम याद कर लीजिए। आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए प्रयोगवादी धारा के किन्हीं दो कवियों का नाम लिखिए और उनकी रचनाओं का नाम लिखिए तो दो नंबर का पूछा जाएगा। अगर बोले कि प्रयोगवादी धारा के किन्हीं एक कवि का तथा उनकी रचना का नाम लिखिए तो एक नंबर में पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग इसे याद कर सकते हैं, प्रयोगवादी धारा के किन्हीं दो कवियों का नाम तथा उनकी रचना का नाम। तो कौन है? सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन अज्ञेय, जिसकी रचना है आंगन के पार द्वार, और दूसरे हैं धर्मवीर भारती, जिसकी रचना है कनुप्रिया। और तीसरा जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट, तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्री क्वेश्चन बताऊं, बताया हूं और आप लोग इसे ना मिस कीजिए, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर थ्री क्या है, छायावादी युग के किन्हीं दो कवियों के नाम तथा उनकी रचना का नाम लिखिए। छायावादी युग, छायावादी युग के दो कवियों का नाम तथा उनकी रचना का नाम लिखिए, ठीक है। तो देखिए बहुत ही इजी है, जो आपके जय शंकर प्रसाद जी हैं वो एक छायावादी कवि हैं, ठीक है, जयशंकर प्रसाद जी, जिसकी रचना है कामायनी आंसू, ठीक है, कामायनी आंसू, और भी आप लिख सकते हैं तितली हुआ। तो इस प्रकार से कामायनी आंसू, इसके दो रचनाएं हैं, किसके? जयशंकर प्रसाद जी के। तो आई होप कि आप लोगों को दोनों रचना समझ में आ गया होगा, कौन है? कामायनी और आंसू। दूसरे हैं महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा का नाम आपने लोगों ने सुना होगा, एक विदुषी महिला हैं महादेवी वर्मा जी, ठीक है। तो महादेवी वर्मा की जो रचना है वो है यामा और दीप शिखा, यामा और दीप शिखा, ठीक है। लास्ट में आप लोगों को इसको, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। किसका? भारत भारती किसकी रचना है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए, ठीक है। किसमें? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए, भारत भारती किसकी रचना है, ठीक है। और आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और जो आपके तीन क्वेश्चन है नोट्स में इसे लिख लीजिए, उतार लीजिए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग नोट्स कर लीजिए अपने इंपॉर्टेंट नोट्स में। तो आप लोगों को ऐसे आप लोगों को तीनों क्वेश्चन तैयार कर लेना है। मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताने वाला हूँ कि छायावादी युग की विशेषताएं तथा जो आपके प्रयोगवादी युग की विशेषताएं, रीतिकाल युग की विशेषताएं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। तो इसे आप लोग ध्यान से पढ़िए, फिर आगे देखेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।